मैम, जैसे कि अभी एक दिसंबर को नो मून यानी कि अमावस्या है, तो मैं जानना चाहती हूँ कि Full Moon और अमावस्या के दिन ध्यान करने से क्या, कैसे हमारी ऊर्जा कैसे बढ़ जाती है, हम कैसे ब्रह्मांडीय ऊर्जा से जुड़ते हैं?
Full Moon और नो मून के दिन हमारा जो अर्थ, मून और सन है वो तीनों एक ही लाइन में होते हैं। तो उस टाइम पे जो ऊर्जा है हमें डायरेक्ट सन से प्राप्त हो रही है, तो वो ऊर्जा हम जो ग्रहण कर रहे हैं वो और ज्यादा ग्रहण कर पाते हैं। तो तीन गुना और एनर्जी हमें उस दिन प्राप्त होती है। तो हम पिरामिड के साथ ध्यान करें, ग्रुप में ध्यान करें, नेचर के साथ ध्यान करें और Full Moon या नो मून पे ध्यान करें तो और थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो जब इतनी सारी ऊर्जा मिलके एक साथ हम ग्रहण कर पाएंगे तो हम जो अपने फिजिकल या मेंटल जो भी हमारे इमोशंस के साथ चैलेंजेस हैं हम उनको और ज्यादा ऊर्जा देके हील कर पाते हैं। तो और कोई भी संकल्प हम उस दिन लेके हम ध्यान में बैठते हैं तो वो डेफिनेटली पूरा होता है। तो उस दिन हम संकल्प कोई भी अपनी अपनी लाइफ में संकल्प, एक अच्छा संकल्प लेके हम ध्यान करेंगे तो डेफिनेटली उसमें जो है वो है ज़्यादा उसको ऊर्जा प्राप्त होगी और हम ज़्यादा ग्रहण ऊर्जा को ग्रहण कर पाएंगे।